हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको अहंकार के बारे में कुछ जानकारी दे रही हूँ, जैसे अहंकार का क्या अर्थ होता है, अहंकार के लक्षण क्या है। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। अहंकार से तात्पर्य ऐसे भाव से है जो व्यक्ति में उत्पन्न होकर उसे सर्वोपरि बना देता है। अहंकार से लिप्त इंसान स्वयं को ईश्वर के तुल्य पूर्ण समझने लगता है। यह भाव धीरे धीरे मन में व्याप्त होता है। प्रारंभ में व्यक्ति दूसरों की उपेक्षा करना शुरू करता है, फिर धीरे धीरे उन्हें नीचा दिखाने का प्रयास करता है, फिर दूसरों की बातें सुनना ही बंद कर देता है और फिर अंत में उसे पूर्णता का बोध होने लगता है। ये सब अहंकार के लक्षण हैं। अहंकार जीवन में किसी भी चीज़ का हो सकता है, जैसे किसी को सुंदरता का, किसी को धन दौलत का, किसी को अपने उच्च पद प्रतिष्ठा का आदि। धन और पद के मोह में इंसान अहंकारी होने लगता है, उसे स्वयं में पूर्णता का बोध होने लगता है, उसका घमंड उसके व्यक्तित्व पर हावी होने लगता है। अहंकार के साथ साथ शीघ्र ही दूसरे बुरे भाव भी बिन बुलाए हृदय में चले आते हैं, जैसे क्रोध, घृणा, निर्दयता, दुष्टता आदि। इसीलिए कहा गया है कि अहंकार इंसान का सबसे बड़ा शत्रु है। यह उसकी सोचने समझने की क्षमता को समाप्त कर देता है। अहंकारी व्यक्ति को सिर्फ सर्वत्र में ही दिखाई देने लगता है। अहंकार के वशीभूत होकर मानव अपनी विवेक बुद्धि को खोकर अनुचित कार्य करने लगता है। उसे अच्छे और बुरे की समझ नहीं रहती है। अहंकारी व्यक्ति अपने को सर्वश्रेष्ठ और दूसरे को नगण्य समझने लगता है। हमेशा दूसरों को नीचा दिखाने का प्रयास करता रहता है। वह सद्गुणों को त्यागने लगता है। जब इंसान को अहंकार पूरी तरह से घेरने लगता है तो वह निर्णय लेने की शक्ति को खो देता है। वह उचित अनुचित, हित अहित का निर्णय लेने में असमर्थ हो जाता है। अहंकार में लिप्त व्यक्ति अपने संबंधियों और दोस्तों को ठुकरा देता है। इतिहास गवाह है कि जब जब किसी व्यक्ति ने अहंकार किया है उसका सर्वनाश अवश्य हुआ है, चाहे वह राजा कंस हो या लंकापति रावण, दुर्योधन, शिशुपाल या हिटलर। अहंकार व्यक्ति को विनाश के गर्त की ओर धीरे धीरे ले जाता है। विनाश काले विपरीत बुद्धि वाली उक्ति अहंकारी व्यक्ति को चरितार्थ करती है। जब व्यक्ति का विनाश का समय आता है तब उसकी बुद्धि उसका साथ छोड़ देती है। जिस प्रकार बाग की हरियाली सूखने के बाद बारिश आने का कोई लाभ नहीं होता, समय निकल जाने के तत्पश्चात पछताने से भी कुछ हासिल नहीं होता। इसीलिए मित्रों, इस भाव को अपने मन में समाहित मत होने दीजिए। सभी से विनम्रता पूर्वक बात कीजिए। पद, पैसा और सुंदरता सब क्षणिक है। आज हमारे साथ है, कल का कुछ पता नहीं है। सफल होने के लिए नम्रता रूपी भूषण आवश्यक है। कोई भी व्यक्ति अपने आप में पूर्ण नहीं होता है। कभी भी अपने आप को सर्वोच्च नहीं समझना चाहिए। अहंकारी भाव मानव जीवन का शत्रु है और यही पतन का कारण है। धन्यवाद।